अरे हमारी लोग की समस्या है, नगर पालिका में ड्यूटी कराते हैं, ना कोई औजार देते हैं, ना झाड़ू, ना पंजा, ना ठेला।
बड़े नहीं दे रहे एरियल बोनस, बस काम करते रहो, काम करते रहो, बस दोनों टाइम।
जो भी संबंधित ठेकेदार है उनका भुगतान किया जा रहा है। इसलिए जो भी कर्मचारी हैं सेवानिवृत्त हुए या वर्तमान में कार्यरत है, जो सेवानिवृत्त हुए उनका पूर्ण भुगतान नहीं किया जा सका, जो वर्तमान में कार्यरत हैं उनका भुगतान नहीं किया जा रहा है।
raebareli express, खबरें सबसे सटीक।
एक तरफ जहाँ भीषण गर्मी आप देख सकते हैं, सारे अधिकारी हों वो चाहे कर्मचारी हों, अपने कार्यालय में बैठे हुए, पर एक एक ऐसा तबका है जो इस भीषण गर्मी में भी बाहर है और तप रहा है। सिर्फ एक यहाँ पे टेंट लगा हुआ है, टेंट के नीचे ये पूरा तबका बैठा हुआ है। आखिर यार ये तबका कौन है, क्या कर रहा है, उसके बारे में आपको जानकारी देना चाहूँगा। हम लोग मौजूद हैं raebareli के नगर पालिका कार्यालय में। नगर पालिका कार्यालय के बाहर लगा ये जो ऊपर पोस्टर लगा, इससे साफ पता चलता है कि किस प्रकार से यहाँ पे धरना प्रदर्शन किया जा रहा है और धरना प्रदर्शन में आखिरकार कौन-कौन बैठा है, इसकी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी आपको दूंगा कि जिला व नगर सफाई मजदूर संघ आज धरने पर बैठा हुआ है और मजदूर संघ का कहना है कि कई तरह की उनकी मांगे हैं जो अभी तक पूरी नहीं की जा रही हैं, जिसको लेकर ये उनका आखिरी दाव भी कहा जा सकता है, क्योंकि जिस प्रकार से वो धरना प्रदर्शन एक काफ़ी अच्छी तादाद में, एक भारी तादाद में यहाँ पर बैठकर कर रहे हैं। सिर्फ यही वो एरिया आप देख सकते हैं यहाँ पे किस प्रकार से यहाँ पे जो महिलाएं हैं, वो चाहे पुरुष वर्ग हो, वो यहाँ पे बैठा हुआ है। हालांकि यहाँ पे महिलाओं की जो संख्या है बहुत ज़्यादा है और ये महिलाएं बताया जा रहा है कि ये सब सफाई कर्मी हैं और नगर पालिका में कार्यरत थी, नगर पालिका में इनडायरेक्टली वे में चाहे कार्यरत कहा जा सकता है, पर आखिरकार यहाँ के जो प्रशासन है, यहाँ पे जो अधिकारी हैं, अधिकारियों के लचर कार्यशैली के चलते किस प्रकार से इनको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, उसकी सहज तस्वीरें इस बात से साफ हैं कि आज इन लोगों को यहाँ पे धरने पर बैठना पड़ रहा है। इतनी भीषण गर्मी में जहाँ raebareli के उच्च अधिकारी अपने कार्यालय में बैठे हैं, ठंडे हवा में बैठे हैं, वहीं एक ऐसा तबका है जो लगातार कार्यरत होता है। वो चाहे आपके घर की नाली चौक हो जाए, वो चाहे गंदगी का अंबार लगा हो, वो चाहे घर के अंदर के कूड़े को बाहर पहुंचाना हो, वो चाहे उन कूड़ों को एक जगह पे सेटल करना हो, वो चाहे नगर को साफ करना हो, वो चाहे नगर पालिका की जो अन्य जिम्मेदारियां उनका निर्वहन करना हो, वो चाहे सुबह निकलना हो चाहे शाम को निकलना हो, अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन ये वो तबका लगातार करता हुआ नजर आता है। पर आज इन लोगों को धरने पर बैठना पड़ रहा है। आपको इन तस्वीरों से एक और चीज बताना चाहूंगा, इस धरने में ज़्यादातर जो महिलाएं हैं वो देखा जा सकता है कि लगभग उनकी 40 से 45 जो उम्र है उससे प्लस है। वृद्ध महिलाएं भी यहाँ पे बैठी हैं। तो सहज अंदाजा लगाइए कि किस प्रकार से जो योजनाएं धरातल में पहुंचनी चाहिए थी वो अधिकारियों के लचर कार्यशैली के चलते धरातल पे नहीं पहुंच पा रही है, तभी यहाँ पे महिलाएं आज धरने पर बैठी हैं। मैं कुछ लोगों से बात करने का प्रयास करूंगा, उनसे जानने की भी यहाँ पे मैं कोशिश करूंगा कि आखिरकार क्या सोच रही हैं और कि, किस वजह से यहाँ आज आज धरने पर बैठी हुई हैं। दादी क्या नाम है?
किसना।
क्या नाम है?
किसना जी।
रिश्ता नाम। क्या कर रहे हैं? ठीक है, क्या कर रहे हैं, क्या कर रही हैं आप?
अरे अरे हमारी लोग की समस्या है, नगर पालिका में ड्यूटी कराते हैं, ना कोई औजार देते हैं, ना झाड़ू, ना पंजा, ना ठेला, खाली काम कराते हैं सारा दिन कि काम करते रहो। हमारी लोग की तीन शिफ्ट में काम कराते हैं, तीन शिफ्ट में,
कितने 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 टाइम की रहती है?
सुबह पाँच से पाँच बजे से छः बजे तक, साढ़े छः तक सुबह का मेन रोड का काम कराते हैं। उसके बाद अपने वार्ड भेजते हैं, वहाँ वार्ड का काम करते हैं। तब नौ बजे छुट्टी देते हैं, तब हम लोग घर आते हैं। और मेरे हस्बैंड का बकाया, मेरे हस्बैंड ख़त्म हो चुके हैं और ख़त्म भी हो चुके हैं और उसका कोई पैसे का भुगतान नहीं हुआ है अभी तक, तीन साल हो गए। और यहाँ चक्कर लगा रहे हैं, मेरे लड़के की शादी है।
अधिकारी से बात किया आपने? अधिकारियों
से बात किया, यो से बात किया, चेयरमैन से बात किया, अकाउंटेंट से बात किया, कोई नहीं सुनता, कोई नहीं सुन रहा।
क्या कहते हैं अकाउंटेंट?
वो कहते हैं कि हाँ हाँ जाइए, पैसा आ जाएगा तो भुगतान हो जाएगा।
तो सहज देखिए किस प्रकार से अधिकारियों की लापरवाही है और अधिकारियों की लापरवाही है कि किस प्रकार से यहाँ पे जो कर्मचारी हैं उनको इस बात को कहकर वापस कर देते हैं कि आपका कार्य हो जाएगा, पर आखिरकार कार्य क्यों नहीं हो रहा है ये जानने का भी प्रयास करेंगे। पर पहले चलते हैं, फिर और बातें करूंगा कि आखिरकार और क्या-क्या दिक्कतें हैं, क्योंकि सहज सिर्फ यही दिक्कतें नहीं हो सकती, हो सकता है और भी कोई दिक्कतें हो जिनको लेकर आज धरना प्रदर्शन करने तक की बात सामने आ गई है। एक विशाल धरना प्रदर्शन कहा जा सकता है क्योंकि काफी बड़ी तादाद में यहाँ पे जो कर्मचारी हैं वो यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं। दादी क्या लग रहा है, सिर्फ जो सेफ्टी किट आप लोगों को नहीं दी गई है उसको उसको लेकर ही सिर्फ मतलब धरना प्रदर्शन किया जा रहा है?
जी जी हाँ, उस हाँ।
सिर्फ उसी को लेके, पैसे को लेकर कुछ लोग कह रहे थे।
हाँ, पैसे है के लिए भी हो रही है। सी ए सी पी का लाभ है, सातवां वेतन का एरियल पड़ा है, को कोई नहीं मिल रहा, कोई पैसा नहीं मिल रहा। और कोई परेशानी आती है यहाँ बताइए तो ये लोग सुनते नहीं, ये लोग अपना पेट भरते हैं, केवल अपना पेट। और ये अशोक बाबू जो हैं, इनको अशोक बाबू, इनको तत्काल, जी इनको तत्काल हटाया जाए।
कौन से कौन से कौन से क्यों क्यों ऐसा क्यों?
वो जाते हैं, जरा से हम लोग को प्यास भी लगती है या लैट्रिन लग गई या बाथरूम लग गया तो कहते हैं कि क्यों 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 कहाँ गई थी, कहाँ गई थी, बैठना देखते हैं तो क्या हम लोग इंसान नहीं है? दो मिनट हम लोग बैठ बैठ जाते हैं तो कहते हैं कि आप क्यों बैठी हैं? तुरंत तत्काल नागा करिए इनका, तत्काल नागा करिए, तत्काल नागा करिए।
देखिए एक तस्वीर आपको और दिखाऊंगा, पीछे एक बच्चा बैठा हुआ है, तो आप सहज से इन तस्वीरों से अंदाजा लगाइए। पीछे जाइए, पहले पीछे जाइए। इन तस्वीरों से आप अंदाजा लगाइए कि एक गृहिणी जब अपने पूरे परिवार को लेकर आज धरने पर बैठी हुई है, किस प्रकार से उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पे अधिकारी एक बाबू हैं, यहाँ पे आशुतोष बाबू हैं, उनके ऊपर गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं कि उनकी जो कार्यशैली है उस पर सवालिया निशान खड़ा हो रहा है। हमारे साथ और लोग हैं, मैं उनसे भी बातचीत करने का प्रयास करूँ। इनके हाथ में तख्तियाँ हैं, मैं पहले आपको तख्तियाँ दिखाना चाहूँगा। सफाई कर्मचारी जिंदाबाद, पालिका प्रशासन मुर्दाबाद। तो हालांकि जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारों को लेकर भी यहाँ पे तख्तियाँ लेके लोग बैठे हुए हैं। तख्तियों की तस्वीरें मैं आपको और क्लोज से करना चाहूँगा। मैं निवेदन करूंगा अपने कैमरामैन से कि वो इन सब चीज़ों को दिखाएं अपने सहयोगी से कि क्या तख्तियाँ, आखिरकार तख्तियों में क्या लिखा है। लंबित देय को भुगतान करो, भुगतान करो। और दूसरा एक आपको दिखाना चाहूँगा, चाहे जो मजबूरी हो हमारे मांगे पूरी हों। कई ऐसे तख्तियाँ हैं, आपको एक तरफ और दिखाना चाहूँगा कि उत्पीड़न की भी बात सामने आ रही है, तो किस प्रकार से यहाँ पे लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, तो उससे सहज अंदाजा लगाइए। आइए चलते हैं, और भी लोग हैं, मैं उनसे भी बातचीत करने के प्रयास। क्या नाम है दादी आपका?
जो है हमारा बन्नू नाम है, बन्नू।
क्या करती हैं आप? किस
ये हम सफाई कर्मी कर्मचारी हैं, सफाई करते हैं। तो हमको दस साल से एरियल बोनस रोके पड़े हैं,
दस साल से, यानी इसके पहले भी जो नगर पालिका का कार्यकाल था उसमें भी नहीं हुआ।
पड़े नहीं दे रहे एरियल बोनस। बस काम करते रहो, काम करते रहो, बस दोनों टाइम। और एक टाइम की ड्यूटी की जाए छः से बारह, छः से बारह ड्यूटी की जाए। और हम लोगों के भी बच्चे हैं, हम लोग कहीं आ जा नहीं पाते हैं, बस काम करते रहो, काम करते रहो। सुबह धूप में।
हमारे साथ कुछ यहाँ पे पुरुष वर्ग भी मौजूद है, मैं उनसे भी बातचीत करने का प्रयास करूंगा। वो लोग अपनी बातों को साफ-साफ बता सकते हैं कि आखिरकार क्या दिक्कतें थी। और मैं उनसे बातचीत करने का प्रयास करूंगा। यहाँ पे ज़्यादातर लोग पीछे हटने का प्रयास कर रहे हैं अभी, हालांकि कैमरे के पीछे। भैया क्या नाम है आपका?
सतीश कुमार मिश्र।
सतीश जी, क्या दिक्कत आ रही है?
दरअसल मैं वार्ड नंबर उनतीस का सभासद हूँ। नगर पालिका परिषद में लगभग दो बोर्ड बैठक पूर्व मैंने एक प्रस्ताव रखा था कि चूंकि निरंतर शिकायतें आ रही थी कि सफाई कर्मचारी जो भी नगर पालिका परिषद के हैं, जो सेवानिवृत्त हो चुके हैं उनका भुगतान और जो वर्तमान में कार्यरत हैं उनकी सैलरी नगर पालिका परिषद द्वारा जो है संबंधित अधिकारी द्वारा नहीं दी जा रही है।
देखिए अधिकारियों की क्या लापरवाही आ रही है, क्योंकि अब अभी मैंने लोगों से जानकारी ली है तो उनके
दरअसल राज्य वित्त होता है कर्मचारियों के भुगतान के लिए। राज्य वित्त से कर्मचारियों का भुगतान न करके जो भी संबंधित ठेकेदार है उनका भुगतान किया जा रहा है। इसलिए जो भी कर्मचारी हैं सेवानिवृत्त हुए या वर्तमान में कार्यरत है, जो सेवानिवृत्त हुए उनका पूर्ण भुगतान नहीं किया जा सका, जो वर्तमान में कार्यरत हैं उनका भुगतान नहीं किया जा रहा है, क्योंकि राज्य वित्त के पैसे से ठेकेदारों का भुगतान किया
कितनी दिनों से आप लोग बातचीत करने का प्रयास कर रहे हैं या बातचीत कर रहे हैं ईओ से या चेयरमैन से?
लगभग लगभग एक वर्ष से निरंतर ये प्रकरण चल रहा है।
अभी आपने कितना बताया?
दो महीने से हम लोग यहाँ सैलरी।
दो महीने से सैलरी की बात हो रही है। एक वर्ष पूर्व से, एक वर्ष पूर्व से जो सेवानिवृत्त हुए कर्मचारी उनके पूर्ण भुगतान की बात हो रही है और दो महीने से इन लोगों की सैलरी, चूंकि ये अभी ही नहीं पहले भी प्रकरण हो चुका है कि इन लोगों की सैलरी दो महीने तीन महीने ठेकेदार द्वारा जो आउटसोर्सिंग के कार्यरत ठेकेदार हैं उनको कर्मचारी उनको सैलरी नहीं दी जाती है। अब अभी ठेकेदारों की जो आउटसोर्सिंग के माध्यम से कर्मचारी नियुक्त है।
यहाँ मौजूद है, क्या, क्या
सर अभी तक सैलरी नहीं आई है, देखिए आज 28 तारीख हो रही है।
कितनी सैलरी आपकी?
हम लोगों की वही साढ़े सात हज़ार सैलरी, उसके बाद भी अभी तक आ नहीं रही है।
कितने महीने से रुकी?
अभी दो महीना होने वाला है ये, अभी तक नहीं आई।
दो महीने की सैलरी नहीं आई। कौन देता है? ठेकेदार देता है आप लोगों को?
ठेकेदार देता है,
कौन सा ठेकेदार है, क्या नाम है ठेकेदार?
नाम नहीं पता है हमें जी।
नाम नहीं पता। कार्य कर रहे थे, पता करना चाहिए ना जिस ठेकेदार के अंदर।
सर अब नया ठेकेदार आया, इसके पहले अहमद हसन थे तो वो भी तब भी उतना सैलरी नहीं आता था, अब भी नहीं आ रहा है जी।
किसकी लापरवाही है?
अब सर बाबू भैया की लापरवाही है और हम लोगों की नहीं है ना ठेकेदार की है। जब ऑफिस से पास ही ना होएगी तो वो कैसे देगा।
देखिए किस प्रकार से गर्मी भी बहुत बेतहाशा है और इस गर्मी के बीच में इन लोगों को धरना प्रदर्शन करना पड़ रहा है। ये इंसानियत के ऊपर से भी भरोसा उठाता है, क्योंकि एक तरफ जहां कर्मचारी अपने कार्य का निर्वहन कर रहे हैं, पर आखिरकार किन चीज़ों को लेकर कर रहे हैं, वो मानदेय को लेकर कर रहे हैं जिनसे उनका परिवार चलता है। आखिरकार वही वो पैसा है जो घर लेकर चल, लेके जाते हैं, अपनी रोजी रोटी चलाते हैं, रोज़मर्रा की दिक्कतों को निस्तारण करते हैं। पर यहाँ पे जो स्थानीय लोग हैं उनको किस प्रकार से दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, तस्वीरें आप देखेंगे। यहाँ पे भाई साहब हंस रहे हैं, कोई दिक्कत है कि बस हंस रहे हैं आप?
पेंसिल नहीं आ रही सर।
हाँ,
पेंसिल नहीं आ रही है।
मुस्कुरा रहे हैं आप, इस वजह से मैंने।
मुस्कुरा रहे हैं तो ऐसी बात है मुस्कुराने की।
चलिए तस्वीरों से अंदाजा लगाइए कि किसको कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। महिलाओं से भी बातचीत करने का हमने प्रयास किया, उन्होंने भी बताया कि किस प्रकार से दिक्कतें दिक्कतें आ रही हैं। उन्होंने बताया कि मानदेय को लेकर भी काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आशुतोष बाबू एक कर्मचारी हैं जिन पर गंभीर आरोप लगाया जा रहा है, उनकी, उनके जो कार्यशैली पर सवालिया निशान खड़ा हो रहा है। यहाँ पे धरना प्रदर्शन आप देख सकते हैं किस प्रकार से ये गेट है यहाँ पे नगर पालिका का, जहाँ पे कर्मचारी यहाँ पे बैठते हैं, कर्मचारी इस कार्यालय के अंदर कार्य करते हैं। और इन्हीं कार्यालयों में आज सुबह से बताया जा रहा था कि यहाँ पे ताला लटकाया गया था।
और नीचे नीचे और ऊपर ये पूरी बिल्डिंग में इस प्रकार का कार्य होता है। पर मेन चीज़ है कि आखिरकार धरना प्रदर्शन जो हो रहा है ये आखिरकार कब खत्म होगा। यहाँ पे अनिश्चितकालीन धरने की बात की जा रही है, पर क्या अनिश्चितकालीन इस धरने को चलने दिया जाएगा या इनकी जो दिक्कतें उनका निस्तारण किया जाएगा, ये आने वाला समय ही बताएगा। बने रहिए raebareli express के साथ। अखिल श्रीवास्तव।
raebareli express, खबरें सबसे सटीक।